राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह बड़ों को चरण इस पर छोटों को प्यार और बराबर वालों को नमस्कार करती हूँ। आज मैं आपको सातुड़ी तीज की कहानी सुनाने जा रही हूँ। अगर आप सातुड़ी तीज का व्रत करते हैं, पूजन करते हैं, तो साथ में आपको कहानी भी सुननी चाहिए। इससे पूजन और व्रत के साथ कहानी सुनने का पूरा फल मिलता है। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें भी सातुड़ी तीज की कहानी सुनने का संपूर्ण फल प्राप्त हो। और हमेशा की तरह आपसे एक करुण रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरा आगे आने वाला वीडियो सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद। आइए अब हम सातुड़ी तीज की नई कहानी सुनते हैं। एक बार बहुत छोटा सा गांव था। उस गांव में एक वेश्य दंपति अपने सात बेटा बहुओं के साथ रहते थे। उस वेश्या का सबसे छोटा बेटा दुष्चरित्र था। अपनी पत्नी के होते हुए भी वह वेश्याओं के पास जाया करता था। साथ ही वह जुआरी और शराबी भी था। घर परिवार के सभी लोगों ने उसे बहुत समझाया, लेकिन उसके ऊपर कोई असर नहीं हुआ। सातवीं छोटी बहू का पति कमाता नहीं था तो वह अपनी जिठानियों के यहाँ झाड़ू पोछा बर्तन कपड़े किया करती थी। बदले में वे उसे रुपये देती थी। उसी से उसका और उसके पति का घर खर्च चलता था। वेश्या के सातवें बेटा बहू बहुत गरीब थे। तब एक बार भादवे की कजली तीज आई। वेश्या दंपति के साथ सभी ने कजली तीज माता का व्रत रखा और पूजन किया और सातु बनाया। तब सास ने अपने सातवें बेटे की बहू को भी सातु का पिंड बना कर के दे दिया। शाम के समय जब सातवीं बहू सातु पासने बैठी तो दरवाजे पर उसका पति शराब पीकर वेश्या के घर से आया और उसने कहा कि दरवाज़ा खोल। पत्नी ने दरवाज़ा खोल दिया। उसका पति थोड़ी देर ही बैठा और वापस बोला कि मुझे वेश्या के पास छोड़कर आ। उसकी पत्नी ने ऐसा छह बार किया। वह बार बार अपने पति को हाथ पकड़कर वेश्या के पास छोड़कर आती। सातवीं बार उसका पति फिर घर आया और आते ही बोला कि मुझे वापस वेश्या के घर छोड़कर आ। इस बार उसकी पत्नी कुछ नहीं बोली तो उसका पति बोला कि आखिरी बार छोड़ कर आ, फिर मैं कभी वेश्या के पास नहीं जाऊंगा। सातवीं बार उसकी पत्नी फिर उसे वेश्या के घर छोड़ने गई। जब वह अपने पति को वेश्या के घर छोड़कर आने लगी तभी मूसलाधार बारिश होने लगी। सभी जगह नदी नाले उफान पर आ गए तो उसकी पत्नी ने एक पेड़ पर चढ़कर अपनी जान बचाई।
और तीज माता की स्तुति करने लगी। तब कजली तीज माता ने सोचा कि यह बेचारी सुबह से निर्जला व्रत रखे हुए है, आज हम इसकी नहीं सुनेंगे तो कलयुग में हमें कौन पूजेगा। तभी वहाँ एक आकाशवाणी हुई, आवतरी जावतरी दोना खोल के पी, पीव प्यारी होवे। आवाज़ सुनकर उसने देखा तो नदी में एक दोना बहता हुआ आया, उसमें उस दोने में दूध था। उसने उस दोने को उठाया और उसमें से सात घूंट दूध के पिए और उस दोने के चार टुकड़े करके चार दिशाओं में फेंक दिए। तीज माता की कृपा से वेश्या को सद्बुद्धि प्राप्त हुई। उसने अपना सारा धन, रुपया, कीमती रेशमी जरी के कपड़े वेश्या को दिए और खुद हमेशा हमेशा के लिए तीर्थ यात्रा पर चली गई। वेश्या का सातवां बेटा धन, रुपया, कपड़े लेकर घर आया और दरवाजे पर खड़ा होकर बोला कि दरवाजा खोल, अब मैं कभी दोबारा वेश्या के घर नहीं जाऊंगा। अंदर से उसकी पत्नी ने अपने पति से वचन मांगा। तब उसके पति ने वचन दिया कि मैं अब कभी दोबारा वेश्या के पास नहीं जाऊंगा। यह सुनते ही पत्नी ने दरवाज़ा खोल दिया। उसने देखा कि उसका पति खूब सारा धन, रुपया, गहने, कीमती रेशमी जरी के कपड़े लेकर आया था। दोनों ने बैठकर तीज माता की पूजा करी, सातु पासा और चंद्रमा को अर्घ्य देकर व्रत खोला। दूसरे दिन सातवीं बहू अपनी जिठानियों के यहाँ काम करने के लिए नहीं गई तो जिठानियों ने अपने बच्चों को भेजकर पुछवाया कि देख कर आओ, आज तुम्हारी काकी काम पर क्यों नहीं आई। बच्चों ने आकर काकी से पूछा कि काकी आज हमारे यहाँ झाड़ू पोछा बर्तन कपड़े करने के लिए आप क्यों नहीं आए। तो काकी ने अपनी जिठानियों के बच्चों से कहा कि आज से मैं तुम्हारे यहाँ काम पर नहीं आऊँगी, मेरे ऊपर तो कजली तीज माता टूटी है। बच्चों ने जाकर अपनी माँ से कहा कि माँ, काकी अब कभी काम पर नहीं आएगी, उनका घर तो धन दौलत से भरा हुआ है और काका भी काकी के पास बैठकर हंस हंस कर बातें कर रहा है। काकी कह रही थी कि उनके ऊपर तो तीज माता टूटी है। जब वेश्या दंपति और उसके छह बड़े बेटा बहुओं को इस बात का पता चला तो उन्हें बहुत खुशी हुई। हे तीज माता, जैसे आप वेश्या के सातवें बेटे की बहू के ऊपर प्रसन्न हुए, वैसे सबके ऊपर होना, कहानी कहने वाले के ऊपर, सुनने वाले के ऊपर और हुक्कारा भरने वाले के ऊपर सबको सुख संपत्ति और वैभव और सुहागन होने का आशीर्वाद देना। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इस तरह आज मैंने आपको सातुड़ी तीज की व्रत कथा सुनाई। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगी। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।